प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम पेटल्स क्लास 5 वर्कबुक के डे 35 की वर्कशीट का सॉल्यूशन देखेंगे। ये नाउन्स पर आधारित वर्कशीट है। पहला क्वेश्चन है, read the following passage and circle all the nouns, write them in the given space. यहाँ पर जो नाउन्स हैं उनको सर्कल करना है और उनको फिर नीचे स्पेस में लिखना है, नीचे जो जगह दे रखी है वहाँ पर लिखना है। पहले पढ़ते हैं इसको। गोल्डी इज़ अ फिश, इसमें गोल्डी नाम है। देखिए नाउन उसी को कहते हैं जो किसी का नाम हो, तो उसको हम नाउन कहेंगे। तो गोल्डी नाम है, फिश भी मछली है, वो भी एक नाम है। तो गोल्डी और फिश ये दोनों नाउन है। Goldie is a fish, a fish bowl is her home, people call it an aquarium, sometimes she eats fish food. Goldie has fins and a tail. When Goldie plays she pushes small stones at the bottom of her fish bowl and blow bubbles. Her master wants to buy another fish. Goldie is happy to see a friend. तो यहाँ पर नाउन कौन कौन से हैं वो हमने सर्कल कर दिए हैं। Goldie, fish, bowl, home, people, aquarium, food, fins, tails, stones, bubbles, master, friend. ये यहाँ पर नाउन है जो हमने सर्कल किए हैं। कुछ दो दो बार आ गए हैं, उनको दो बार हमने सर्कल नहीं किया है। अब ये जो नाउन्स आए हैं इनको हमें नीचे लिखना है। अब ये हमने नीचे लिख दिए हैं। गोल्डी ये नाम है, होम मतलब घर, फ्रेंड मतलब मित्र, एक्वेरियम मतलब जिसमें मछली रहती है, वो पानी से भरा हुआ एक बर्तन जैसा होता है, वो कांच का होता है, वो एक्वेरियम होता है। फिन्स मतलब मछली के पंख समझ लीजिए, बबल्स मतलब बुलबुले हुए, फिश मछली, बाउल मतलब कटोरा भी होता है, बर्तन भी होता है, पीपल मतलब लोग, फूड मतलब भोजन, स्टोन्स पत्थर, टेल पूंछ और मास्टर मतलब मालिक। तो ये इनके अर्थ भी हैं। अब देखते हैं हम अपने सेकंड क्वेश्चन को। Read the story below and write the missing nouns next to each picture. अब यहाँ पर हमें इस कहानी को पढ़ना है और इस पिक्चर के आगे इनके नाम लिखने हैं। जैसे सम चिल्ड्रन टेक अ, ये क्या है, बस, तो यहाँ पर भरा जाएगा bus to go to school. Other children ride their, ये क्या है, बाईसाइकिल है, तो बाईसाइकिल लिखेंगे यहाँ पर। Some boys and girls ride in a car with his और हर, ये क्या है, ये फादर है, इनके पापा है, तो यहाँ पर लिखेंगे फादर। और आगे क्या लिखा है इसमें, some children live nearby and they go on foot. तो इस तरह से प्यारे बच्चों ये हमने डे 35 की वर्कशीट का सॉल्यूशन देखा है। अगर आपको इस वीडियो से ज़रा सा भी फ़ायदा हुआ है तो आप कृपया करके वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे उत्साह में वृद्धि कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों।